नमस्कार, आप सुन रहे हैं रेडियो हिंदुस्तान और मैं हूँ आपके साथ मनीषा। आज मैं बात करूँगी एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पर और वो है ब्रांडेड कल्चर, इम्पोर्टेड कल्चर। तो जैसा कि हमारी जो ये सोफिस्टिकेटेड क्लास, सो कॉल्ड बुद्धिजीवी जो लोग हैं और जो कूल डूड लोग हैं, तो उनके लिए जो इम्पोर्टेड लोग होते हैं बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं, जबकि जो हमारे जो भारतीय संस्कृति से जुड़े हुए जो टैलेंटेड लोग हैं उनकी उनकी निगाह में कोई वैल्यू ही नहीं रहती। इसका हाल फिलहाल में एक बानगी देखने को मिली जब ब्रिटेन की महारानी, इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ जी की डेथ हुई और उस पर भारतीय मीडिया ने बहुत बड़ी कवरेज की। यहाँ तक कि सोशल मीडिया पर भी भारत के काफ़ी लोग इतना दुखी दिखे कि जैसे उनकी अपनी दादी, नानी या उस पर भी इतना उनको दुख नहीं होता होगा। वो क्या करती थी, क्या खाती थी, कैसे सोती थी, सब मीडिया बताया जा रहा था। और हमारे भारत के ऐसे जो वर्ग जो जो हमेशा मानते रहते हैं कि भारत एक गरीब देश था, इसे मुग़लों ने, अंग्रेज़ों ने बढ़िया बनाया, भारत में आर्य बाहर से आए थे और उन्होंने द्रविड़ लोगों को युद्ध में हरा कर भगा दिया था और उनके देश पर कब्जा कर लिया था, जिनका मानना है कि रामायण, महाभारत, वेद, उपनिषद आदि को स्कूली किताब में जो है एक माइथोलॉजी ही बताया गया है, राम जी और कृष्ण जी को काल्पनिक बताया गया है। तो ये सारी चीज़ें मानने वाले लोग, अपने धर्म को नीचा देखने वाले लोग, नीचा दिखाने वाले लोग और जो विदेशी कल्चर से बहुत ज़्यादा प्रभावित हैं और उससे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, तो ऐसे लोग ये भूल जाते हैं कि हमारे देश में कितने महान लोग सच में रियल जो महान ग्रेट पीपल हैं वो यहाँ रहते हैं। तो अभी हाल फिलहाल में ही 10 सितंबर को भारत के एक महान जो ये आर्कियोलॉजिस्ट थे और इतिहासकार थे प्रोफेसर ब्रजवासी लाल, जो कि फेमस हैं बीबी लाल के नाम से, उनका निधन हुआ। उनकी मृत्यु 101 वर्ष की आयु में हुई। तो अब कुछ लोगों को तो शायद उनका नाम भी ना पता हो, वो पूछेंगे कौन है भाई ये जिनके बारे में आप बात कर रहे हो। तो हमारे देश के स्कूलों में जो इतिहास के नाम पर अफीम चखाई जाती है, जो झूठा इतिहास पढ़ाया जाता है, जो सो कॉल्ड ब्रांडेड कल्चर के जो इतिहासकार हैं, जो उन्होंने लिख दिया वही उसको जो है ब्रह्म वाक्य मान लिया जाता है। तो उनके लिए तो बीबी लाल शायद कोई नाम ही नहीं था। लेकिन आज मैं उन्हीं के बारे में बात करूँगी, नमन करूँगी बीबी लाल जी को, नमन करती हूँ, श्रद्धांजलि अर्पित करती हूँ और आप सभी लोगों से भी आग्रह करती हूँ कि उनके बारे में जानें और उनको श्रद्धांजलि अर्पित करें। तो राम मंदिर जो अभी अयोध्या में बन रहा है ना, उसका मूल कारण ब्रजवासी लाल जी थे, जिन्होंने ये साबित किया था कि राम मंदिर नामक देवालय वहीं था जिसे बाबर ने तोड़ दिया था। ये जो सारी बातें अभी आपको मैंने बताया ना कि रामायण महाभारत को जो एक मिथ मानते हैं, उन सभी को प्रोफेसर बीबी लाल ने झूठा साबित किया था। प्रोफेसर बीबी लाल के कारण ही भारत के हिंदुओं को पता चला कि रामायण महाभारत कोई काल्पनिक बात नहीं है। वैसे तो ये हम सभी का अपना ये अंदर से हमारा विश्वास है, अटल विश्वास है कि ये सारी बातें हमारी काल्पनिक नहीं बल्कि एक जीता जागता इतिहास है और जो सच में घटित हुआ था। बीबी लाल जी ने द्वारिका नगरी पर भी शोध किया था और उन्होंने ही समुद्र में द्वारिका की शोध करने के बाद उस पर रिसर्च भी की। भारत के रामायण और महाभारत काल के अवशेषों को खोज करके उन्होंने ढेरों रिसर्च की। उनकी इस सेवा के कारण ही आज हम लोग उन अंग्रेज और मुगलों के गुलाम लेफ्टिस्ट हिंदुओं के मुंह बंद करवा पाए हैं जो राम को काल्पनिक साबित करना चाहते थे। कांग्रेस के सो कॉल्ड महान नेता कपिल सिब्बल जी की भी उस पीआईएल को इन्होंने झूठा साबित कर दिया था, जिसमें बताया गया था कि राम काल्पनिक थे, आर्य लोग बाहर से आए थे। इस थ्योरी को भी बीबी लाल जी ने अपनी रिसर्च द्वारा झूठा साबित किया। तो जब बीबी लाल जी का निधन हुआ, हालांकि खबर तो आई, लेकिन उसको इतना ज़्यादा कवरेज नहीं दिया गया। उनका अंतिम संस्कार हुआ यूपी में झांसी से, क्योंकि झांसी में उनका जन्म हुआ था। लेकिन किसी भी मीडिया या न्यूज़पेपर में बहुत ज़्यादा उनको कवरेज नहीं दी गई, क्योंकि क्यों? क्योंकि वो तो हमारे देश के अपने थे। और जैसे कि मैंने आपको बताया, घर की मुर्गी दाल बराबर, we take great Indians for granted. तो सारे तो मीडिया बहुत ग्रेट जो फीचर्स थे, न्यूज़ थी, उनको कवर करने में लगी हुई थी। तो आपसे मेरी ये गुजारिश है, ये अनुरोध है कि जानिए अपने देश के सच्चे सपूतों को, अपने धर्म योद्धाओं को और उनको श्रद्धांजलि अर्पित करिए। बीबी लाल जी के बारे में मैं और अधिक यहाँ नहीं बताऊंगी, क्योंकि यहाँ मैंने आपको सिर्फ उनके बारे में जानकारी दी, एक हिंट दिया, बाकी पीएचडी आपको उनके बारे में स्वयं करनी होगी। बीबी लाल जी की एक पुस्तक है Indraprastha the baking time of Delhi, और एक और किताब है उनकी times of Rigveda era peoples, यानी कि ऋग्वेद के समय के लोग और व्यवस्था। और भी इन्होंने बहुत सारी पुस्तकें लिखी हैं, जिसे जब आप पढ़ेंगे तो पढ़कर जानेंगे अपने देश और संस्कृति की महान विरासत के बारे में। आप सभी के ज्ञान चक्षु भी खुलेंगे। और इतने अच्छे उन्होंने उसमें एविडेंसेस दिए हैं कि आपको अपनी भारतीय संस्कृति जिसे आप भुला बैठे हैं उसके ऊपर बहुत गर्व और अभिमान महसूस होगा। तो ऐसे ग्रेट पर्सन को, महान विभूति को सादर नमन और विनम्र श्रद्धांजलि। और आप लोगों से एक बार फिर से अनुरोध करती हूँ कि अपने देश के जो महान व्यक्ति हैं, जो जीवित हैं, जो लिविंग लेजेंड हैं या जो परम गति को प्राप्त हो चुके हैं, उन सभी की वैल्यू को पहचानिए, उनको नमन करिए और अपने देश और अपनी संस्कृति को आगे लेकर जाइए और इस महान विरासत को अपनी भावी पीढ़ी को भी आदर और नमन के साथ सौंपिएगा। तो सोचिएगा ज़रूर मेरी बात पर। जय हिंद, वंदे मातरम। सुनते रहिए रेडियो हिंदुस्तान, करते रहिए अपना काम।